इस वीडियो में आप सीखेंगे D&D एब की सहायता से अंचाहे कॉल्स और मैसेज़ेज ब्लॉक करना अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर करें अन्य लोगों के साथ शेयर करें हमारी नई वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके उसके पास जो बेल आइकन है उस पर क्लिक करें आजकल हमारे फोन पर कई सारे अवांचित यानि unwanted marketing calls और SMS आते हैं जिनके वज़े से हम अपने ज़रूरी काम करते करते पीच में ही disturb हो जाते हैं इन में से अधिकांश, calls और SMS उपयोगी नहीं होते हैं और इन में service संबंधी भी विशेश जानकारिया नहीं होती हैं इन calls और SMS से बचने के लिए D&D यानि Do Not Disturb एप डाउनलोड किया जा सकता है ये एप Try यानि Telecom Regulatory Authority of India द्वारा शुरू की गई है इस एप को डाउनलोड करने के लिए अपने Android फोन में दिखाई दे रही एप्स में से Play Store पर टच करें Google Play Store ओपन होने पर Search Bar में टाइप करें D&D T-R-A-I देखें लिस्ट में D&D अप दिखाई दे रही है इस पर टच करें अब यहां दिख रहा है Install Option पर टच करें Install पर टच करते ही एप डाउनलोड होना शुरू हो जाएगी एप डाउनलोड हो जाने पर आपको दो अप्शन्स दिखेंगे Uninstall और Open आप चाहें तो पहली बार एप यहीं से Open करके इस्तेमाल कर सकते हैं और भविश्य में इस एप का उप्योग करने के लिए अपने फोन में दिख रही एप्स में से D&D एप पर टच करें एप उपन होते ही यह मेसेज दिखाई देगा इसमें लिखा है कि आपकी प्राइवेसी हमारे लिए महत्पून है स्पैम कॉल्स और SMS को पहचानने के लिए एप को आपके फोन कॉंटेक्ट्स, कॉल लॉग्स और SMS लॉग्स देखने की परमिशन चाहिए होती है परमिशन देने के लिए ओके पर टच करें यदि आपके फोन में दो सिम है और दोनों ही नंबर पर आप D&D की सुविधा चाहते हैं तो अपने फोन में डली हुई SIM 1 और SIM 2 के नंबर डालें आप चाहें तो एक सिम के भी स्पैम कॉल्स और SMS ब्लॉक कर सकते हैं हमने यहां अपनी दोनों SIM के नंबर डाल दिये हैं अब यहां पर अपना नाम टाइप करें और Sign In पर टच करें Sign In पर टच करते ही यह मैसेज दिखाई देगा इसमें लिखा है कि हम आपके फोन नंबर को बैक्ग्राउंड में वरिफाई करेंगे एक बार नंबर चेक करके ओके पर टच करें ओके पर टच करते ही हम इस एप में लॉग इन हो जाएंगे D&D के लिए रेजिस्टर करने के लिए रेजिस्ट्रीशन स्टेटस पर टच करें दिखिए इस एप ने अभी केवल एक ही SIM को वरिफाई किया है इसलिए उसका D&D स्टेटस दिखाई दे रहा है और जो दूसरी SIM है उसको वरिफाई नहीं किया है इसलिए इसका स्टेटस नेवर रेजिस्टर दिखाई पड़ रहा है इसके रेजिस्ट्रेशन के लिए क्या करना पड़ेगा वो हम इस वीडियो में आगे बताएंगे फिलहाल हम SIM 1 के लिए जिस भी तरह की Calls और SMS ब्लॉक करना चाहते हैं वो देखने के लिए Change Preference पर टच करेंगे इस पर टच करते ही कुछ Categories दिखाई देंगी इनमें से यदि आप सभी Categories की Calls और SMS को ब्लॉक करना चाहते हैं तो No Calls and SMS को सिलेक करें आप चाहें तो अलग-अलग Category भी सिलेक कर सकते हैं हमने ये Category सिलेक की है आप जो Category सिलेक करेंगे उनका Color चेंज हो जाएगा हमने D Register को छोड़कर ये सभी Category सिलेक की हैं इसलिए इनका Color अलग दिखाई दे रहा है अगर आप D Register सिलेक कर लेंगे तो इस एप में आपने जो Registration किया था वो Cancel हो जाएगा अब Submit पर टच करेंगे Submit पर टच करते ही Message Box ओपन होगा देखे इसमें ये Message अल्रेडी टाइप किया हुआ दिखाई दे रहा है अब चुकि हमने SIM 1 के लिए ये सभी Category सिलेक की थी तो SMS सेंड करने के लिए भी SIM 1 सिलेक करेंगे सेंड पर टच करते ही ये SMS 1909 नमबर पर चला जाएगा जैसे ही आप अपने फोन से D&D अक्टिवेट करने का SMS भीजेंगे आपके मुबाइल में SMS आएगा जिसमें लिखा होगा कि आपके मुबाइल नमबर में D&D अक्टिवेट करने के लिए request accept हो गई है और 7 दिन के अंतरगत आपके मुबाइल में प्रमोशनल कॉल्स और SMS आना बंद हो जाएंगे अब हम आपको सिम 2 के लिए भी रेजिस्ट्रेशन करना बता देते हैं जिसकी प्रोसेस बहुत सरल है इसके लिए D&D अप ओपन करिए यहां से रेजिस्ट्रेशन स्टेटस ओप्शन को टच करें चुकि हम दूसरी सिम पर भी स्पैम कॉल्स और SMS ब्लॉक करवाना चाहते हैं तो उसके लिए चेंज प्रोफरेंस ओप्शन को टच करेंगे इन में से कैटेगरी चुनिए हम इस सिम में इन तीन कैटेगरीज के कॉल्स और SMS ब्लॉक करवाना चाह रहे हैं तो हमने इन्हें सेलेक किया अब सब्मिट आप्शन पर टच करेंगे सब्मिट पर टच करते ही मेसेज बॉक्स ओपन होगा और इसमें आप देख सकते हैं कि ये मेसेज अल्रेडी टाइप किया हुआ दिखाई दे रहा है चुकि हमने सिम 2 के लिए ये कैटेकरी सिलेक की थी तो SMS सेंड करने के लिए भी सिम 2 सिलेक करेंगे सेंड पर टच करते ही ये SMS 1909 नंबर पर चला जाएगा और अगर आपको रिक्वेस्ट कन्फर्म करने के लिए कहा जाए जैसा कि इस मेसेज में रिक्वेस्ट कन्फर्म करने के लिए 1909 नंबर पर येस लिखकर भेजने के लिए कहा गया है हमने इस नंबर पर येस लिखकर भेजा तो हमें कन्फर्मेशन का मैसेज आया जिस पर लिखा है कि आपके मुबाइल नंबर में D&D activate करने के लिए request मिल गई है और 24 hours के अंतरगत आपके मोबाइल में promotional calls और SMS आना बंद हो जाएंगे यहाँ एक जरूरी बात का ध्यान रखें सभी SIM provider के rules अलग होते हैं जैसे कि पहली SIM में हमने देखा कि service provider ने D&D service को activate करने के लिए 7 दिन का समय लिया जबकि दूसरी SIM के service provider ने 24 hours का समय लिया चलिए हम आगे बढ़ते हैं और आपको इस app के कुछ अन्य options के बारे में बता देते हैं उसके लिए हम दोबारा D&D app ओपन कर रहे हैं यदि आपको किसी spam या फरजी call की complain करनी हो तो उसके लिए report voice UCC पर touch करें report voice UCC से आप पिछले तीन दिन में आए किसी भी unknown या फिर spam call की report कर सकते हैं जैसे कि हमारी SIM 1 में इस नंबर से 12 तारिक को शाम 6 बच कर 33 मिनिट पर call आया था और हमने 24 सेकेंड बात की इसकी complaint के लिए इस पर touch करेंगे इस पर touch करते ही आपको कुछ categories दिखाई देंगी complaint करनी से पहले category select करें हमें ये call ऐसे bank loan के लिए आई थी जिसके लिए हमने apply नहीं किया था तो हमने banking category select की अब call से संबंधित कुछ description देना होगा जो की 145 character से ज्यादा का नहीं होना चाहिए description देकर complaint through SMS पर touch करें फिलहाल हमें इस call की complaint नहीं करनी है तो हम एप के दूसरे options देख लेते हैं mobile के back option से एप के home page पर चलते हैं next option है report SMS UCC यदि आपके पास कोई ऐसे SMS आ रहे हैं जो आपको फरजी लग रहे हैं तो उनके report करने के लिए report SMS UCC पर touch करें यहां ऐसे numbers की list आ जाएगी जो इस app को लगता है कि इन से spam या फरजी SMS आए हैं इन में से जिसके लिए complaint करनी हो उस पर touch करें टच करते ही उस SMS से संबंधी detail आपको दिखाई देगी complaint करने से पहले category select करें और complaint through SMS पर touch करें फिलहाल हमें किसी भी SMS के लिए complaint नहीं करनी हैं mobile के back options से हम app के home page पर चलते हैं और आपको app के any options बता देते हैं अपने द्वारा की गई complaints का status चेक करने के लिए UCC complaint status पर touch करें जिस भी SIM से संबंधित complaint status आप देखना चाहते हैं उस SIM के view complaint status पर touch करें देखें चुंकि हमने कोई भी complaint फाइल नहीं की है तो यहाँ there are no complaints for this SIM दिखाई पड़ रहा है दूसरे options देखने के लिए हम mobile के back options से वापस app के home page पर चलते हैं सैटिंग पर touch करके आप अपना profile name बदल सकते हैं उसके लिए अभी जो आपका profile name है उसे change करके update पर touch करें इस वीडियो में आपने सीखा D&D app की सहायता से अंचाहे calls और messages ब्लॉक करना अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे like ज़रूर करें अन्य लोगों के साथ share करें